इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। खुद से मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team MT.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, M T tube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे मुखों के जो छाले होते हैं, मुखों के ulcer जो होते हैं उसको कैसे ठीक किया जाता है। इसे बहुत ज़्यादा परेशानी होते हैं कुछ खाने में, बहुत ज़्यादा जलन महसूस होता है, पेन होता है, उस चीज़ को, उस पेन को कैसे ठीक किया जाता है, एक बहुत ही अच्छा gel के बारे में बताऊंगा आज। आज बात करेंगे orasore Gel के बारे में, जानेंगे orasore Gel के अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या है, ये कैसे काम करता है, मुखों के छालों के अलावा और किस चीज़ में इसके यूजेस लिया जाता है, इसका सही में अप्लाई करने का तरीका क्या है और डोज क्या हो सकता है, सब कुछ पूरी डिटेल्स में जानेंगे। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए one step learn advance medical knowledge की तरफ बढ़े जाए। Orasore Gel जिसको wings फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जिसके प्राइस हो सकता है पर 12 ग्राम के 75 से लेकर 80 रुपये के बीच में। बहुत ही आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। ये ओटीसी प्रोडक्ट है, आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ भी खरीद सकते हैं, विदाउट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ भी खरीद सकते हैं। मेरा सलाह ही रहेगा हमेशा कुछ भी मेडिसिन यूज करने से पहले या अप्लाई करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिएगा, उनके इंस्ट्रक्शन से ही यूज कीजिएगा। जान लेंगे orasore Gel के अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या मौजूद है, किस किस कंटेंट सॉल्ट से ये orasore Gel बनाया जाता है। पहला नंबर जो कंटेंट सॉल्ट है वो है बेंजलकोनियम क्लोराइड, जो कि 0.1% के डब्ल्यू बाई वी के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। ये जो बेंजलकोनियम क्लोराइड है ये एक एंटीबायोटिक्स मेडिसिन है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को अंदर जाके ख़त्म करता है। और दूसरे इंग्रेडिएंट्स है कोलिन सैलिसाइलेट, जो कि 8.7% के स्ट्रेंथ में डब्ल्यू बाई we के अकॉर्डिंग मिलाया जाता है इसके अंदर। ये कोलिन सैलिसाइलेट एक एन एस ए आई डी दवा है, यानी नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लामेटरी दवा है, जो कि दर्द निवारक के तहत इसके अंदर काम करता है। और तीसरे जो इंग्रेडिएंट्स मिलाया जाता है वो है लिग्नोकाइन हाइड्रोक्लोराइड, यानी जिसको हम लोग लिडोकाइन हाइड्रोक्लोराइड नाम से भी जानते हैं, वो 2% के स्ट्रेंथ में डब्ल्यू बाई we के तहत इसके अंदर मिलाया जाता है। लिडोकेन एक लोकल एनास्थेसिस ड्रग है, जो उस जगहों में प्रॉपर जो एरिया है जिसमें पेन हो रहा है उसमें सूट करने के लिए यूजेस लिया जाता है, यानी उसको लोकल एनास्थेसिस करने के लिए उसके यूजेस लिया जाता है। इन तीनों दवाई मिलके orasore Gel बनाया जाता है, जिसमें बहुत अच्छा फायदा मिल जाता है। इसके यूजेस क्या होता है, डॉक्टर सबसे ज़्यादा यूजेस क्यों लेते हैं, आप लोग जानते ही हैं। पहले मैंने बताया मुखों के छालों के लिए सबसे ज़्यादा यूजेस लिए जाते हैं, यानी mouth ulcer जिसको कहा जाता है, उस mouth ulcer को ठीक करने के लिए, उसके पेन को ठीक करने के लिए या उसके घाव को भरने के लिए। आप पिक्चर में देख सकते हो mouth ulcer कैसे होता है, उस चीज़ को ठीक करने के लिए orasore Gel का बहुत ज़्यादा उपयोग है, जिससे बहुत अच्छा फ़ायदा मिल जाता है इसको यूज करने के बाद। और दूसरे जो उपयोग है, ओरोफेरिंग्स में कुछ भी इन्फ्लामेशन हो गया हो, उनमें घाव हो गया हो, उसको ठीक करने के लिए। आप पिक्चर में देख सकते हो कैसे ओरोफेरिंग्स में इन्फ्लामेशन या घाव होता है, उसको ठीक करने के लिए भी orasore Gel का बहुत ज़्यादा उपयोग है। और भी दूसरे कोई उपयोग हो सकता है जो डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ये जो मुख्यतः यूज था मैंने बताया, और दूसरे प्रकार के यूज डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ले सकता है।
इसके डोज क्या हो सकता है, इसको कैसे अप्लाई किया जाता है, हाउ टू अप्लाई. इसको यूज करने से पहले हाथ को अच्छे से क्लीन कर लेना है और सुखा लेना है। उसके बाद उंगली के फिंगर टिप्स में थोड़ा सा gel लेके इफेक्टेड एरिया में राउंड करके लगा देना है और वैसे ही छोड़ देना है। या आप कॉटन के साथ भी ले सकते हो, कॉटन में थोड़ा सा gel लेके राउंड करके इफेक्टेड एरिया में लगाने के बाद छोड़ सकते हो, ये आपका काम कर जाएगा। ये बहुत ही अच्छा gel है। इसको लेने के बाद जो सलाइवा आते हैं उसको निगल भी सकते हो या बाहर भी फेंक सकते हो, लेकिन दो से तीन मिनट के बाद। इसके काम करने के लिए दो से तीन मिनट ही लगते हैं, वैसे ही छोड़ दीजिए। इसका डोज कितना होना चाहिए, डोज हमेशा रोग का सीवियरिटी और पेशेंट का एज देखने के बाद ही पता चलता है। डॉक्टर पता करता है कितना सीवियरिटी है, उसके तहत ही डोज निर्धारण करता है। हमेशा जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज हो सकता है एक एडल्ट व्यक्ति को दो से लेकर तीन बार हर दिन तक लेने की सलाह दी जाती है। अच्छे से माउथ को क्लीन करने के बाद लगाना पड़ता है। ये पाँच साल से नीचे बच्चों में यूज ना कीजिए, उसके लिए कुछ खराब साबित हो सकता है। हमेशा बच्चों में इस प्रॉब्लम के लिए डॉक्टर के सलाह से यूज करना। पाँच साल से ऊपर से लेकर बुजुर्ग सभी में सेफली यूजेस लिया जा सकता है। इसको यूज करने के बाद तीन से लेकर सात दिन से ही बहुत अच्छा फायदा मिल जाता है। जब ज़्यादा ज़रूरत हो डॉक्टर उसके डोज बढ़ा और घटा सकते हैं, इसीलिए हमेशा डॉक्टर के सलाह से ही यूज करना। इसको यूज करने से पहले कुछ सावधानियां जान लेना चाहिए। इसके कुछ साइड इफेक्ट क्या रह सकता है। इसको यूज करने के बाद मुखों में भारीपन लग सकता है, मुखों के टेस्ट चेंज हो सकता है, जीभ में आपको कुछ टेस्ट नहीं लगेगा, जीभ का भारीपन लग सकता है, थोड़ा सा एलर्जिक रिएक्शन दे सकते हैं। किसी किसी को इसके कंटेंट से जो कोई भी एलर्जिक है उनको एलर्जिक रिएक्शन दे सकता है। हमेशा डॉक्टर के सलाह से ही यूज करना, डॉक्टर जब प्रिस्क्राइब करे तभी यूज करना। इसके सेफ्टी इन्फॉर्मेशन में तो जान लेंगे। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह लीजिएगा और पाँच साल से नीचे बच्चों को ना दीजिएगा। इनके कंटेंट से जो कोई भी एलर्जिक रह चुका हो उनमें दिया नहीं जा सकता। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था आप लोगों को orasore Gel के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आगे ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।